स्वागत है आप सबका फिर से एक नए video पर। आइए देखते हैं Rakhic samikaran और प्रतिस्थापन विधि से कैसे हल करते हैं। तो एकदम आसान तरीके से हल करने का प्रयास करेंगे। आई होप आपको अच्छा लगेगा video, पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपको क्लियर हो सके कॉन्सेप्ट। तो पहला क्वेश्चन है, इस तरह से दिया गया है x plus y equal to five, two x minus three y equal to four. इसको प्रतिस्थापन विधि से हल करके एक्स वाई का मान निकालना है। कैसे निकालेंगे इसको? तो इसको हम मान लेंगे समीकरण एक, इसको हम मान लेंगे समीकरण दो। एकदम पूरा video देखिएगा, अगर मेरी स्पीड कम लग रहा है तो स्पीड को बढ़ा लीजिएगा। अब देखेंगे ना तो इसमें से किसी एक समीकरण को लेंगे, तो आई होप आपको जो अच्छा लगे उस समीकरण को ले सकते हैं। हम इसमें दूसरा वाला समीकरण ले सकते हैं या पहला वाला। तो पहला वाला ले ले रहे हैं तो लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से हम देखेंगे तो समीकरण एक क्या है, तो x plus y is equal to है फाइव। हम x को इधर रख सकते हैं चाहे y को इधर रख सकते हैं, हमारी मर्जी, जो चाहे रख सकते हैं, आप भी जिसको चाहे उसको। हम y को रख करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो y is equal to देखेंगे क्या है, तो फाइव माइनस एक्स, y को यहीं पे रखें, x को आगे ले जाएंगे तो हम जानते हैं जब भी x को इक्वल के आगे ले जाते हैं तो यहाँ पे प्लस का सिंबल होगा, तो प्लस आगे जाएगा तो माइनस बन जाएगा। यहाँ तक तो समझ में आया। अब इसको हम क्या करेंगे ना, y का मान जो है समीकरण दो में रख देंगे, x से इस तरह से सॉल्व करेंगे, फिर y का मान समीकरण दो में रखेंगे तो लिखेंगे y का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, सिंपली आपको इसी तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है रखने पर, आपको अच्छी तरह से समझ में भी आएगा अगर मैं पूरा video अच्छी तरह से देखेंगे तो। तो अब देखेंगे तो समीकरण दो क्या है आपका, तो two x minus three y is equal to four दिया हुआ है, बस ऐसे लिख लिया हमने। Y का वैल्यू यहाँ पे पुटअप कर दीजिए तो टू एक्स माइनस थ्री, अब y का मान क्या है तो पाँच माइनस एक्स है, बस ऐसे रख दीजिए, कुछ करना ही नहीं है। इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, चार मिल गया। एक्स माइनस थ्री का फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे, तीन पचे पंद्रह, अब माइनस थ्री, माइनस और माइनस मिलके क्या होगा प्लस तीन एक्स इज इक्वल टू आपको मिल गया चार। दो एक्स और तीन एक्स, आप जानते हैं दो गो एक्स और तीन गो एक्स मिलके कितना बनेगा, तो पाँच एक्स बन जाएगा। अब पंद्रह को आगे लेके चले जाइए तो ये हो जाएगा चार प्लस पंद्रह। अब देखेंगे तो five x is equal to पंद्रह और चार कितना बनेगा, तो उन्नीस बनेगा। पाँच से भाग दे दीजिए तो x इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, उन्नीस बटा पाँच। यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहीं पे क्या करेंगे ना, x का मान हम रखेंगे यहाँ पे। अब तो अब क्या करना है, आप ध्यान से देखिए, Y is equal to आपको क्या मिला था, तो फाइव माइनस एक्स मिला था। तो x का जो मान आया है यहाँ पे पुटअप कर दीजिए, तो y is equal to five minus x का मान आया था उन्नीस बटा पाँच, यही तो आया था ना। अब y is equal to देखेंगे तो इसके नीचे डिनोमिनेटर वन मान लीजिए, इसका डिनोमिनेटर है मतलब इसका हर है तो इसका भी हर एक मान लेंगे। तो पाँच एक का एलसीएम पाँच होगा, तो एक पाँच पाँच, तो पाँच पचे पच्चीस, ये तो करना आता ही है, नहीं आएगा तो हम वीडियो बनाएंगे इस पर भी, तो आपको देखिएगा उसको भी ध्यान से। तो अब देखेंगे तो y is equal to कितना आ गया, पच्चीस में से उन्नीस माइनस करेंगे तो छः आएगा, छः बट्टा पाँच। अब x का वैल्यू क्या आ गया आपका, उन्नीस बटा पाँच आ गया, और y का वैल्यू क्या आ गया आपका, छः बट्टा पाँच आ गया। यही आपका आंसर है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको प्रतिस्थापन विधि से रैखिक समीकरण का हल समझ में आया होगा। अगर मैं वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल पर दोस्तों नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में इसी तरह के कुछ नए नए प्रश्नों के साथ।